आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Aminoglycoside Antibiotics. ठीक है, तो आज की क्लास में ये कैटेगरी डिस्कस करने वाले हैं। बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स की कैटेगरी हमने डिस्कस कर ली है। ठीक है, उसके अंदर हमने पेनिसिलिन और सिफेलोस्पोरिन पढ़ा था। अब पेनिसिलिन और सिफेलोस्पोरिन के अंदर बीटा लैक्टम रिंग प्रेजेंट है, इसलिए बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक की कैटेगरी में रखा गया। और यहाँ पे आपको तीन एंटीबायोटिक पढ़नी है इस कैटेगरी में। पहली जो एंटीबायोटिक है वो Streptomycin पढ़नी है, दूसरी आपको Kanamycin पढ़नी है और तीसरी पढ़नी है Neomycin. ठीक है, अब जो Aminoglycoside Antibiotics होती हैं वो क्या होती हैं? Aminoglycoside, अमीनो प्लस ग्लाइकोसाइड, यानी कि इन एंटीबायोटिक्स के अंदर जो अमीनो शुगर है वो ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज से ज्वाइंट होती है, इसका मतलब ये होता है। ठीक है, अब बात करते हैं इनके स्पेक्ट्रम की, ब्रॉड स्पेक्ट्रम है या नैरो स्पेक्ट्रम है। तो Aminoglycoside जो एंटीबायोटिक है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होती है। कैसी एंटीबायोटिक होती है? ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक, राइट। अब ब्रॉड स्पेक्ट्रम है तो इसका मतलब क्या है ब्रॉड और नैरो का? ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक यानी कि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, इन दोनों के अगेंस्ट ये इफेक्टिव होगी। ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताता हूँ। जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है और जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, इन दोनों के अगेंस्ट तो क्या है, ये इफेक्टिव है, लेकिन ज़्यादा एक्टिविटी किसके अगेंस्ट होगी? तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के अगेंस्ट ये ज़्यादा इफेक्टिव होगी। कौन? Aminoglycoside antibiotic. तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। अगर आपसे पूछा जाए कि aminoglycoside antibiotics mainly effective against, option one positive gram positive bacteria, option two gram negative bacteria, तो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो होगा ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। तो aminoglycosides antibiotics are mainly effective against gram negative bacteria. और जो पेनिसिलिन हमने पढ़ी थी वो क्या थी? वो मेनली ग्राम पॉजिटिव के अगेंस्ट काम करती है और ये ग्राम नेगेटिव के अगेंस्ट काम करती है। तो ये छोटी छोटी बातें ही आपको याद रखनी है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कैसे लिखना है, क्या लिखना है। Aminoglycosides वो कंपाउंड्स होते हैं जिसके अंदर अमीनो शुगर होती है जो ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज बनाती है ज्वाइन करके। ठीक है, ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। और ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होती है। ठीक है, और इनकी जो एक्टिविटी है वो ज़्यादा होती है, greater activity against gram negative. काम तो ये दोनों बैक्टीरिया के अगेंस्ट करती है, लेकिन एक्टिविटी किस के अगेंस्ट ज़्यादा है? ग्राम नेगेटिव के अगेंस्ट ज़्यादा है as comparison to to gram positive bacteria. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा क्या है।
देखिए अमीनोग्लाइकोसाइड जो एंटीबायोटिक है उसके अंडर में तीन एंटीबायोटिक पढ़नी है, लेकिन होती तो और भी हैं। कौन कौन सी होती हैं? Streptomycin, Kanamycin, gentamicin, Neomycin, framycetin, amikacin and paromomycin. ठीक है, ये एंटीबायोटिक्स जितनी भी हैं ये सारी की सारी Aminoglycoside Antibiotics होती हैं। ठीक है, लेकिन आपके सिलेबस में Streptomycin, Kanamycin और Neomycin सिर्फ ये दी हुई है, तो ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है और इन तीनों में से मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी Streptomycin है। ठीक है, तो एग्जाम के अंदर या तो आपसे पूछा जाएगा Aminoglycoside Antibiotics के बारे में बताइए, या फिर आपको स्पेसिफिक Streptomycin के बारे में भी पूछ सकता है, क्योंकि ये इन तीनों में से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन आपको Streptomycin, Kanamycin, जिंटामाइसिन और Neomycin इन चारों के बारे में आपको याद करना पड़ेगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये चारों के चारों। ठीक है, ज़्यादा नहीं तो थोड़ी ही सही, इंपॉर्टेंट तो है, इसलिए आपको याद करना पड़ेगा। ठीक है, चारों एंटीबायोटिक्स बिल्कुल सेम है, कुछ नहीं याद करना, मैं बताऊंगा एक ही बार में आपको चारों एंटीबायोटिक याद हो जाएंगी। ठीक है, समझिए कैसे होंगी वो हम आपको आगे बताऊंगा। तो नेक्स्ट पॉइंट देखिए, जितनी भी एंटीबायोटिक आपने यहाँ पर देखी, Streptomycin, Kanamycin, जितनी भी ये Aminoglycoside Antibiotics हैं, इन सब में ना तीन कॉमन टॉक्सिसिटी प्रेजेंट होती है। ठीक है, three common, all of them have three common toxicity. Toxicity का मतलब क्या है, यानी कि ज़्यादा अमाउंट में ड्रग लेने से क्या होता है, टॉक्सिसिटी हो जाती है हमारी बॉडी में, कुछ ना कुछ एडवर्स इफेक्ट हो जाता है, है ना, एडवर्स रिएक्शन हो जाती है हमारी बॉडी में, तो उसी को टॉक्सिसिटी बोलते हैं। वो क्या क्या होगा, ओटोटॉक्सिसिटी, नेफ्रोटॉक्सिसिटी और न्यूरोमस्कुलर टॉक्सिसिटी। ये तीन टॉक्सिसिटी सभी Aminoglycosides के अंदर कॉमन है। ठीक है, तो ओटोटॉक्सिसिटी का मतलब क्या है, ओटोटॉक्सिसिटी के अंदर आपको क्या होगा, लॉस ऑफ हियरिंग, यानी कि आपको सुनना ही बंद हो जाएगा। और एक और चीज़ होगी लॉस ऑफ इक्विलिब्रियम, यानी कि लॉस ऑफ बैलेंस, यानी कि आपकी बॉडी का बैलेंस नहीं बनेगा। ठीक है, तो ओटोटॉक्सिसिटी में ये होगा। नेफ्रोटॉक्सिसिटी में, नेफ्रोटॉक्सिसिटी में यानी कि किडनी डैमेज, या फिर बोल सकते हो रीनल डैमेज, है ना, या फिर आप बोल सकते हो नेफ्रॉन डैमेज, नेफ्रॉन टॉक्सिसिटी यानी कि नेफ्रॉन पे कोई डैमेज आएगा। ठीक है, तो तीनों का मतलब एक ही है, रीनल डैमेज, किडनी डैमेज, कुछ भी बोल सकते हो। तो नेफ्रोटॉक्सिसिटी में ये होगा, यानी कि आपको क्या होगा कि यूरिन पास आउट नहीं कर सकोगे आप। ठीक है, unable to pass out urine, okay. और न्यूरोमस्कुलर टॉक्सिसिटी यानी कि जो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन होता है वो ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है, ये होती है न्यूरोमस्कुलर टॉक्सिसिटी। तो ये तीन कॉमन टॉक्सिसिटी हैं जो हर एक एंटीबायोटिक के अंदर, यानी कि हर एक एंटीबायोटिक, कौन सी एंटीबायोटिक, Aminoglycoside Antibiotics है ना, अमीनोग्लाइकोसाइड में जितनी भी एंटीबायोटिक है उनके अंदर ये कॉमन होती हैं, ठीक है। तो सारी की सारी एंटीबायोटिक में कॉमन पॉइंट क्या हुआ आपका, टॉक्सिसिटी वाला, ठीक है। तो एडवर्स ड्रग रिएक्शन आपको क्या लिखना है, कोई भी एंटीबायोटिक आपसे एग्जामिनर पूछेगा तो उसके लास्ट में आप क्या लिखते हो, सबसे पहले तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लिखते हो कि कहाँ से ऑब्टेन्ड हुई है ना, ओरली दे सकते हैं या इंजेक्शन की फॉर्म में दे सकते हैं, कुछ पॉइंट ये लिखने हैं आपको। फिर आपको मैकेनिज्म ऑफ एक्शन लिखना है और इन सब का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन भी क्या है, सेम है, ठीक है। और जो एडवर्स ड्रग रिएक्शन है, एडवर्स ड्रग इफेक्ट है, वो भी क्या है, सेम है। तो कोई भी एंटीबायोटिक आपसे एग्जामिनर पूछेगा तो आप बड़ी इजीली लिख सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, सभी का सेम है, ठीक है। अगर मैं इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करूं, one line mechanism of action अगर मैं आपको बताऊं तो आप डायरेक्ट डायरेक्ट ये लिख सकते हो कि aminoglycoside antibiotics acts by inhibiting the protein synthesis, ठीक है, ये प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट कर देती है, okay, through which bacteria becomes unable to growth, ठीक है, वो बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाएगा और वो मर जाएगा, ठीक है। इस तरीके से ये काम करती है, यानी कि प्रोटीन की सिंथेसिस को ये इनहिबिट कर देती है Aminoglycoside Antibiotics. ये सिंपल सा आपका मैकेनिज्म है, ठीक है। अब थोड़ा डिटेल में देखिए हो, होगा क्या। जैसे ही आपने अमीनोग्लाइकोस Aminoglycoside Antibiotics ली, वो क्या करेगा, कोई भी हम एंटीबायोटिक लेते हैं वो क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने के लिए। तो जो Aminoglycoside Antibiotics है वो हम हमारे अंदर जो बैक्टीरिया ने जो डिजीज़ को कर रखी है उसको किल करने के लिए हम लेंगे। जैसे ही हमने ये एंटीबायोटिक ली, वो क्या करेगी, बैक्टीरिया के अंदर जो थर्टी एस राइबोसोमल सब यूनिट है, ठीक है, ये जो राइबोसोमल सब यूनिट है इसका काम होता है प्रोटीन बनाना, ठीक है, प्रोटीन बनाता है थर्टी एस राइबोसोमल सब यूनिट जो बैक्टीरिया के अंदर है। हमारी सेल के अंदर भी ये राइबोसोम प्रेजेंट होता है, ठीक है, और हमारी सेल में भी क्या है, ये बैक्टीरिया बन सॉरी प्रोटीन बनाता है, ठीक है। तो राइबोसोम का काम ही प्रोटीन बनाना होता है आरएनए की मदद से, ठीक है। तो क्या करेगा, जैसे ही हमने Aminoglycoside Antibiotics ली, वो एंटीबायोटिक क्या करेगी, वो इस सब यूनिट के साथ थर्टी एस राइबोसोमल सब यूनिट किसके, बैक्टीरिया, बैक्टीरिया की जो थर्टी एस राइबोसोमल यूनिट है उसके साथ बाइंड हो जाएगी, ठीक है। बाइंड होने के बाद होगा क्या, अब जो राइबोसोमल ये सब यूनिट है ये टीआरएनए की मिस रीडिंग रीडिंग नहीं कर पाएगी अच्छे तरीके से, तो इससे होगा क्या, it cause misreading of tRNA, ठीक है। जो बाइंडिंग हुई है एंटीबायोटिक की, वो बाइंडिंग क्या कोज करेगी, मिस रीडिंग ऑफ टीआरएनए, जिससे कि बैक्टीरिया के अंदर सिंथेसिस नहीं हो पाएगा प्रोटीन का। अगर सिंथेसिस नहीं हो पाया प्रोटीन का तो बैक्टीरिया ग्रो नहीं करेगा, ठीक है, उसकी ग्रोथ ही इनिबिट हो जाएगी, और ग्रोथ इनिबिट हो गई तो अल्टीमेटली वो मर ही जाएगा, ठीक है, क्योंकि प्रोटीन एसेंशियल है बैक्टीरिया की ग्रोथ के लिए। तो ये थोड़ा सा डिटेल में मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है। और सभी के सभी एंटीबायोटिक्स, Aminoglycoside Antibiotics, चाहे वो Streptomycin हो, Kanamycin हो, जिंटामाइसिन हो, Neomycin हो, सबके अंदर ये सेम मैकेनिज्म ऑफ एक्शन चलेगा, ठीक है। एक और ख़ास बात मैं आपको बता देता हूँ, जो ये Streptomycin है और जो ये Kanamycin है, ये ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी के अंदर भी यूज होती है, ठीक है। तो एंटी ट्यूबरकुलर एजेंट यानी कि वो एजेंट जो ट्यूबरक्लोसिस टीबी को ठीक करने के लिए होते हैं, यूज़ किए जाते हैं, वो होते हैं एंटी ट्यूबरकुलर। और उसके, उसमें जो Classification आएगी उसके अंदर आप एंटीबायोटिक पढ़ोगे Streptomycin और Kanamycin, जो टीबी को ठीक करने के लिए दी जाती है, ठीक है। तो ये टीबी को भी ट्रीट करती है, राइट। तो ये ध्यान रखना, ये आपके सिलेबस में है एंटी ट्यूबरकुलर एजेंट, वहाँ पे आएंगे ये दोनों के दोनों, याद रखना, ठीक है। तो ये हमारा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। अब देख लेते हैं थोड़े थोड़े कुछ पॉइंट Streptomycin और Kanamycin के। Streptomycin ऑब्टेन्ड होती है स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीसियस से, ठीक है। कौन सी एंटीबायोटिक कहाँ से ऑब्टेन्ड होती है ये आपको ज़रूर याद रखना है, ओके। Streptomycin बैक्टीरियोस्टैटिक होती है लो कंसंट्रेशन में और बैक्टीरिसाइडल होती है हाई कंसंट्रेशन में। ये वेल एब्जॉर्ब होती है इंजेक्शन, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के द्वारा। ओरली ये एब्जॉर्ब नहीं हो पाती है, इसलिए इसको इंजेक्शन की फॉर्म में हम देते हैं intramuscular, right. It diffuse into all body, ठीक है, ये पूरी बॉडी में डिफ्यूज हो जाती है केवल सीएसएफ को छोड़ के। सीएसएफ क्या होता है, सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड, उसको छोड़ के हर जगह पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट हो सकती है। ये लीवर के द्वारा जब ये अपना काम कर देगी तो लीवर इसको मेटाबोलाइज कर देगा और फिर एलिमिनेट कर दी जाएगी ये किडनी के द्वारा बाई ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। तो ये सिंपल सिंपल पॉइंट थे, ओके। तो ये हमारा Streptomycin था। अब आपको Streptomycin के बारे में एग्जामिनर पूछे तो क्या करना है, ये पॉइंट लिखने हैं। उसके बाद आपको क्या लिखना है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन लिखना है। उसके बाद फिर क्या लिखना है, उसके बाद फिर आपको एडीआर लिखना है, adverse drug reaction, ototoxicity, nephrotoxicity और न्यूरोमस्कुलर टॉक्सिसिटी, ठीक है। तीन चीज़ें हो गई। और उसके बाद में आपको Structure बना देना है Streptomycin का। Structure जरूर याद करना है, बिना Structure के Med chem में नंबर आपको मिलेंगे नहीं, ठीक है, इसलिए Structure ज़रूर याद रख करना, ओके।
तो बस ये पॉइंट आपको लिखने हैं, हो गया आपका Streptomycin. Kanamycin ऑब्टेन कहाँ से होती है? स्ट्रेप्टोमाइसिस कानामाइसिटिकस से, ठीक है। इफेक्टिव होती है against several gram negative organism. सारी ही जो एंटीबायोटिक है Aminoglycoside Antibiotics, ये मेनली किसके अगेंस्ट काम करती है? ग्राम नेगेटिव के। तो ये पॉइंट भी आप लिख सकते हो, सबके अंदर क्या कॉमन है। यहाँ पे स्पेसिफिक बता दिया E coli, M tuberculosis, salmonella, shigella, इनके अगेंस्ट क्या काम करती है। ये बैक्टीरियासाइडल होती है, यानी कि बैक्टीरिया को किल करेगी डायरेक्ट, ठीक है। It ineffective on oral administration, orally ये इनइफेक्टिव होती है। Streptomycin भी ओरली इनइफेक्टिव थी, वो भी इंजेक्शन की फॉर्म में दी जाती थी, ये भी इंजेक्शन की फॉर्म में दी जाती थी, और दोनों ही इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन की फॉर्म में दी जाती है। फिर एलिमिनेट कर दी जाएगी किडनी से, और लीवर के द्वारा तो ये मेटाबोलाइज होगी, फिर एलिमिनेट कर दी जाएगी। तो ये भी कॉमन पॉइंट हो गई। तो Kanamycin आपसे पूछेगा तो ये चीज़ें आपको लिखनी है। फिर ADR लिखना है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन सेम लिखना है, ठीक है। कुछ यूज आपको याद हो सकते हो तो यूज भी याद कर लेना, एक दो। ADR देखिए, eighth nerve damage, eighth nerve damage क्या है? ओटोटॉक्सिसिटी, ठीक है। ओटोटॉक्सिसिटी में क्या होता है? एट्थ नर्व डैमेज होती है। ये जो एट्थ नर्व डैमेज होने से लॉस ऑफ हियरिंग हो जाता है, सुनना ही बंद हो जाता है, ठीक है। रीनल डैमेज यानी कि नेफ्रोटॉक्सिसिटी। यूज क्या है इसके? यूरिनरी ट्रैक्ट यूटीआई में यूज होती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में यूज होती है, और टीबी में तो यूज होती है। जो Kanamycin है और जो Streptomycin है उनका यूज भी पता चल गया, कॉमन यूज कहाँ यूज होती है? Streptomycin और Kanamycin दोनों की दोनों टीबी के अंदर यूज होती है, ठीक है। और जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है इसके अंदर भी Streptomycin यूज की जाती है और ये भी यूज की जाती है। तो देखिए यूज भी दो, दो यूज कॉमन हो गए, ADR कॉमन हो गए और मैकेनिज्म ऑफ एक्शन कॉमन हो गया, ठीक है। सिर्फ आपको वो जो स्टार्टिंग में पॉइंट बताए थे, दो चार पॉइंट है वो याद करने हैं, तो पूरी Aminoglycoside Antibiotics आपको याद हो गई, ठीक है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक Aminoglycosides Antibiotics, जहाँ पर आपने तीन एंटीबायोटिक याद करनी है, Streptomycin, Kanamycin, ये मैंने आपको बता दिया, एक रह गई Neomycin. Neomycin कहाँ से ऑब्टेन्ड होती है ये आप याद कर लेना, बैक्टीरियास्टैटिक है, साइडल है, वो आप देख लेना, ठीक है। और फिर लिख देना मेनली अगेंस्ट काम करती है ग्राम नेगेटिव के अगेंस्ट, ठीक है। और इंजेक्शन की फॉर्म में दी जाती है या ओरली दी जाती है, ये आप बुक से देख लेना, ठीक है। और फिर लीवर के द्वारा मेटाबोलाइज होगी और किडनी के द्वारा एलिमिनेट होगी, ठीक है। ये पॉइंट हो गए। फिर बाद में मैकेनिज्म ऑफ एक्शन सेम है, ADR सेम है, और यूज देख लेना एक दो कहाँ यूज आती है। तो ये आपके सिलेबस में तीन Aminoglycoside Antibiotics हैं जो आपको करनी है, और इन तीनों के Structure आप ज़रूर से ज़रूर याद कर लेना, ठीक है। Structure आपको लिखने ही लिखने हैं Med chem के अंदर, राइट। मैंने यहाँ पे नहीं बताया है क्योंकि Structure आपको खुद याद करने हैं, उसमें कुछ समझाने लायक बात है ही नहीं, ठीक है। तो ये थी आज की हमारी क्लास।
Aminoglycoside Antibiotics, ठीक है। अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप कमेंट करिएगा कि आ रहा है, अगर नहीं आ रहा है तो भी कमेंट करिएगा, मुझे बताइए आपको कितना समझ आया या कितना समझ नहीं आया, ठीक है। पिछली जितनी भी क्लास है हर वीडियो में आप कमेंट करके बताओ कि इसमें ये प्रॉब्लम आ रही है या ये समझ में आ गया है, ठीक है। तो आप बताइए प्लीज़, मुझे पता लगे कि आपको समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।